देपिका पादुकॉन और रनवीर सींग को एक समय पे बॉलिवूड का नमबर वन जोरी माना जाता था और एक्टर और एक्टरिस के लिस्ट में भी ये दोनों नमबर वन पर थे हैं अब इनकी जोरी का तो पता नहीं लेकिन इनकी करियर का ढ़लान और तेजी से नीचे गिर और रनवीर सींग जैसे एक्टर इस तरह से खलॉप होंगे किसी को आसा नहीं था एक समय पर इन दोनों जोरी ने अच्छे कॉंटेंट जैसे राम लिला बाजी राव मास्तानि पद्वावत जैसे अच्छे कॉंटेंट देकर लोगों का दिन जीता था इसके बाद देखा इसके बाद उनके कैमियो मूवी के अलावा भी तक एक भी मूवी नहीं चल पाया है 2018 के बाद इन्होंने बगवास फिल्म बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है 2018 के बाद इन्होंने च्छपाक 83 जैसे फिल्मों को तो डुबाया ही है साथ में गहराईया फिल्म में जो इन्होंने रायता फैलाया है वो अभी तक समेटा नहीं जा रहा है इनसे आपको क्या लगता है इन दोनों जैसे बरे एक्टर या फिर बॉलिवुड को आप क्या संदेश देना चाहते हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखे हैं इस तरह के छोटी वीडियो में जादा जाने का रहे के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कर दें